Hello friends, मैं भाविनी अपने चैनल divyabhacreativityzone में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ chawalkefryums या kachari की recipe. बाज़ार में तो मिलते हैं, बच्चों को बहुत पसंद भी आते हैं, लेकिन काफ़ी पुराने होते हैं, चार पाँच साल पुराने भी लोग बेच दिया करते हैं। तो chawalkefryums या kachari बनाना बहुत ही आसान है, आप घर में बच्चों को अपने हाथों से बना के खिला सकते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है एक कप चावल का आटा। आप चावल का आटा घर में भी बना सकते हैं। तो एक बर्तन लिया मैंने और उसमें मैंने एक कटोरी चावल का आटा लिया है। जिस कटोरी से हम चावल का आटा लेंगे उसी कटोरी से हमें पानी नापना है, तो इस बात का हमें ध्यान देना है। अब इसमें हम जो है दो कटोरी पानी और डालेंगे। तो पहले एक कटोरी पानी डालना है, इसको मिक्स करना है, फिर हम एक कटोरी पानी और डालेंगे। अगर आप मेज़रमेंट के लिए कप यूज़ कर रहे हैं तो उसी कप से आपको पानी डालना है। टोटल यहाँ पर पाँच कप पानी या पाँच कटोरी पानी लगेगा। फिलहाल अभी हमने दो कटोरी पानी ही डाला है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि लम्स न रहें। आप इसके लिए इस तरह का मिक्सर भी यूज़ कर सकते हैं जो फेंटने के लिए होता है। वैसे चावल के आटे में लम्स नहीं पड़ते हैं, वो बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाता है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इन कंपैरिजन टू अगर हम आटा या फिर मैदे का पेस्ट बनाते हैं उसमें ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन चावल के आटे में लम्स पड़ने के चांसेस कम होते हैं, तो वो बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाता है। इसे तीन चार घंटे के लिए हम रेस्ट करने देंगे, थोड़ा सा चावल जो है आटा जो हमारा है फूल जाए। अगर आपके पास आटा नहीं है तो आप एक कटोरी चावल लेके उसे पीस सकते हैं। अब इसमें हम तीन कटोरी पानी और डालेंगे। अगर आप कप मेज़रमेंट के लिए लिए है आपने तो इसी तरह तीन कप पानी और डालेंगे। तो एक कप चावल के आटे में हमें पाँच कप, टोटल पाँच कप पानी डालना है। अगर हम fryums बना रहे हैं, अगर आप पापड़ बना रहे हैं जो चमचे से फैलाते हैं तो उसमें सात कप पानी डालना होता है। तो ये मेज़रमेंट है, इससे आप काम करेंगे। तो इसमें मैंने तीन कटोरी पानी डाल दिया है, इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अभी ये जो पेस्ट है हमारा काफ़ी पतला लग रहा है, लेकिन अब इसको पकाने पे काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। अब इसे गैस पे रखना है। शुरू में आप गैस की फ्लेम को तेज रख सकते हैं, लेकिन लगातार चलाते रहना है, क्योंकि चावल जो है नीचे से लगने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। जो भी बर्तन लें, मोटी पेंदी का लें, इस बात का हमें ध्यान रखना है। आप चाहें तो गैस की फ्लेम को मीडियम रख के लगातार चलाते रहेंगे। इस पेस्ट को पकने में कम से कम 10 से 15 मिनट लगता है। अच्छी तरह से पकने देंगे, अच्छी तरह पका होगा। वैसे तो हम fryums बना रहे हैं तो fryums में फटने के चांसेस नहीं रहते हैं, लेकिन जब हम chawalkepapad बनाते हैं तो उसमें हमारा जो पेस्ट है अच्छी तरह से पका रहेगा, तभी हमारा चावल के जो पापड़ होते हैं वो फटते नहीं हैं। फिलहाल हम fryums बना रहे हैं तो हमें जो पेस्ट है वो थोड़ा सा गाढ़ा चाहिए।
तो इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। अभी मैं आपको दिखाऊँगी कि किस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए हमें fryums बनाने के लिए। अगर आपके पास मशीन है तो अच्छा है, लेकिन अगर मशीन नहीं है तो कोई बात नहीं। आपके घर में जो पन्नियाँ होती हैं, जो पैकेट्स आते हैं प्लास्टिक के जो पैकेट्स आते हैं, जिसमें जैसे मैदा है, सूजी आता है, आप उसको यूज़ करके बहुत ही अच्छे fryums बना सकते हैं। तो इसको लगातार चलाते रहेंगे, थोड़ी देर में गाढ़ा होने लगेगा। वीडियो देखते रहिए, पसंद आ रहा हो तो ये नीचे जो रेड बटन है ना उस पर क्लिक कर दीजिए। तो बगल में एक बेल आएगी, बेल पे फिर क्लिक करना है, तीन ऑप्शन आएँगे, ऑल पे क्लिक करेंगे तो इसी तरह अच्छे अच्छे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सकेंगे। तो पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं जो हमारा पेस्ट है थोड़ा गाढ़ा होने लगेगा। अब इसमें हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे। नमक ज़्यादा नहीं डालना है, ज़्यादा हो जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाती है, तो आधा चम्मच ही नमक डालेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करते रहेंगे। कोई भी खार पापड़ या फिर हमें सोडा नहीं डालना है। तो 10 मिनट बाद पेस्ट हमारा कुछ ऐसा हो गया है, आप देख सकते हैं काफ़ी गाढ़ा हो गया है और ये हमारा जो fryums बनाने के लिए जो पेस्ट है वो तैयार है। तो इस तरह के जो प्लास्टिक के रैपर्स होते हैं, आप देखिए जैसे मैदा है, सूजी हम लाते हैं, उनके पैकेट्स आते हैं, तो इन्हें फेंकना नहीं चाहिए, इन्हें संभाल के रख लेना चाहिए। तो कभी जलेबी बनाना है, इमरती बनाना है, या फिर इस तरह से हमें इस तरह से पापड़ जो बनाने रहते हैं आजकल, fryums बनाने हैं, kachari बनाने हैं, आप रिंग्स बना सकते हैं इससे, तो ये काफ़ी काम आते हैं। अब इन पैकेट्स में हमें इन पेस्ट को भर लेना है। आपके पास तीन चार पैकेट हैं तो आप सब में पेस्ट भर के इसको तैयार कर लीजिए, तो ताकि खाली हमको fryums डालने रहेंगे। तो आप देख सकते हैं दो पैकेट मैंने तैयार कर लिए हैं। इस तरह से ऊपर रबड़ लगा देंगे और हमें एक साइड से थोड़ा कटना रहेगा। जितने मोटे आपको fryums बनाने हैं उसके हिसाब से हम कैंची से कट कर लेंगे साइड में। सुबह सुबह आप ये काम कर लेंगे ठंडी में तो शाम तक ये हमारे जो fryums हैं वो एकदम सूख के तैयार हो जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा नहीं मेहनत करनी पड़ती है। ये देखिए, तो मैं एक लाइन में एक डिज़ाइन बनाते जा रही हूँ, तो इस तरह से काफ़ी डिज़ाइन बन जाएँगे। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इतने पापड़ को डालने में मुझे पंद्रह मिनट लगे थे, मैं आपसे बता रही हूँ पंद्रह से बीस मिनट तक लगे थे। एक बार जब हाथ सेट हो जाता है तो फिर लगातार फटाफट बनने लगते हैं। तो डिज़ाइन आपके जो भी आसानी से मन में आ रही हो, आप चाहें तो गोल गोल रिंग्स बना सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि छोटे छोटे ही आप डिज़ाइंस बनाएँ, क्योंकि ये फूल के काफ़ी बड़े हो जाते हैं। तो जितनी छोटी डिज़ाइन बनाएँगे उतना अच्छा है। ये देखिए, तो कोई भी शेप बना लेंगे आप। एक बार बनाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, फिर हाथ सेट हो जाता है, फिर आपके माइंड में तरह तरह के डिज़ाइन भी आने लगते हैं।
तो आप लोग ने देखा कि कितना आसान है fryums बनाना। बच्चों को डिज़ाइनर fryums खाना बहुत पसंद आता है और घर में बने हुए हैं, चावल के बने हुए हैं, नुकसान नहीं करेंगे। बाज़ार में काफ़ी पुराने fryums बेच दिए जाते हैं लोग ख़त्म करने के लिए। और बाज़ार से कभी भी जो खुले fryums या kachari मिलते हैं वो तो एकदम नहीं खरीदने चाहिए। उसमें काफ़ी धूल मिट्टी पड़ी रहती है और काफ़ी पुराने रहते हैं। जो मार्केट में आ, सेलर रहते हैं वो सब पुराना नया मिक्स करके उन्हें ख़त्म करना रहता है, बेचना रहता है और लोग ख़रीद भी ले आते हैं। लेकिन घर में अपने हाथों से थोड़ा ही बना लें, बच्चों को अपने हाथों से बनी चीज़ें खिलाएँ जो पौष्टिक भी होती हैं इनमें और ख़राब भी नहीं होती, पुरानी भी नहीं होती हैं। तो आप घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। तो डिज़ाइन आप कोई भी बना सकते हैं जो कन्वीनियंट हो। अगर आप ज़्यादा डिज़ाइन नहीं बना पा रहे हैं तो आप गोल रिंग बना दीजिए। मैंने बाद में कुछ रिंग्स भी बना दी हैं। तो इस तरह से आप चावल के fryums बना सकते हैं। सेम इसी तरह एक कटोरी आप अगर गेहूं का आटा लेंगे तो इसी तरह से आप गेहूं के आटे के भी fryums बना सकते हैं। तरीका वही है, जो पानी का मेज़रमेंट वही है। एक कप आटे में पाँच कप पानी लगेगा और इसी तरह टेस्टी और हेल्दी fryums बनके तैयार हो जाएंगे। तो गेहूं के आटे के fryums की भी recipe मैंने बनाई थी पिछले साल, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप वहां से ले सकते हैं। अब मैं आपको दिखाऊंगी, ये जैसा कि मैंने बताया, आप अगर सुबह डालेंगे तो शाम तक ये सूख के तैयार जाते हैं, अगर आपने धूप में डाला है तो। अब मैं आपको इसको तल के दिखाती हूँ। आप चाहें तो इसे पंखे में भी सुखा सकते हैं, पंखे में भी आप इसे बहुत आसानी से सुखा सकते हैं। देखिए हमारे fryums तैयार हो गए हैं, जो कि बच्चों को पसंद आएंगे, हेल्दी हैं, घर में बने हुए हैं, साफ़ सुथरे हैं। तो इस तरह से आप fryums बना सकते हैं, उतने ही सॉफ्ट और कुरकुरे हैं। तो वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तों के बीच में ज़रूर शेयर करिएगा, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और।